trading के लिए कौन सा कोर्स ज्वाइन करें, trading के लिए क्या हम खुद से सीखें, ये मन में काफ़ी सारे क्वेश्चंस आते हैं कि हमें क्या करना चाहिए एक्चुअली में। जब हम trading में आते हैं तो मुझे लगता है कि कोई भी कोर्स करेंगे तो हमें एक अच्छा प्रॉफिट हो जाएगा, trading से पैसा कमाना शुरू कर सकते हैं, और ख़ुद से सीखेंगे तो खुद से तो सीख ही नहीं पाएंगे ऐसा लगता है। लेकिन आज मैं आपको एक प्रैक्टिकल सॉल्यूशंस और प्रैक्टिकल आंसर बताने वाला हूँ कि आपको trading course पे पैसे खर्च करना चाहिए या फिर खुद से सीखना चाहिए, दोनों में क्या डिफरेंसेस है और दोनों में क्या नुकसान है। तो सबसे पहले शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाहूँगा आपके साथ। तो सबसे पहले मैं जब यहाँ पर trading में आया था तो कुछ दिन मैंने ट्रेड किया तो फिर लॉस हो गया। लॉस होने के बाद मुझे लगा कि नहीं नहीं अब कोर्स ले लेते हैं, वो जो भी बाकी पैसा बचा है क्योंकि कोर्स ले लेंगे तो ऑब्वियसली वहाँ पे सेटअप मिल जाएगा, स्ट्रेटेजी मिल जाएगा, तो सिंपल उस पर ट्रेड करेंगे तो प्रॉफिट होगा, ऐसा मुझे लगा था। अब कोर्स बाय करने के लिए जो प्राइस था वो था थ्री ट्रिपल नाइन, जो कि मैंने पे कर दिया था, जो कि आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं। अब मैंने किसको पे किया था ये मैं आपको नहीं बता सकता, तो सिंपल आप इतना समझ सकते हो। तो कोर्सेस लेने के बाद मुझे कोर्सेस में क्या सिखाया गया, कोर्सेस में मुझे सिखाया गया था M pattern, W pattern, head and shoulder pattern, ठीक है, कुछ इस तरह का पैटर्न, फिबोनाची के लिए अलग-अलग कुछ सेटिंग वगैरह चेंज उंज करके, ठीक है, फिबोनाची के बारे में पढ़ा गया था, कपल हैंडल के बारे में बताया गया था। तो कुछ ये बेसिक्स था। फिर फेक ब्रेकआउट और रियल ब्रेकआउट, किस तरह कैंडल बनेगा, कितने टाइम फ्रेम में देखना है, तो यही कुछ बेसिक चीज़ें मुझे सिखाया गया था। अब जब वो सारा सेटअप्स मुझे मिल गया, उस पर जब मैंने ट्रेड करना शुरू कर दिया तो क्या हुआ, क्या मुझे प्रॉफिटेबल बन गया या फिर नहीं। तो मज़ेदार बात तो ये था कि जैसे ही मैंने उस पर ट्रेड करना, मैं तो सबसे पहले टेस्ट कर रहा था, जब मुझे यहाँ पे जो भी सेटअप था, स्ट्रैटेजी था, मिल गया। जैसे कि यहाँ पे अगर फॉर एग्जांपल मैं आपको यहीं पे चार्ट पे ही दिखाता हूँ तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। वो आज भी होता है, पहले भी होता था। यहाँ पे आपको इस तरह से फाइव मिनट में लगा लेता हूँ, क्योंकि वो जो सेटअप था, स्ट्रैटेजी था, जो भी बताया था वो पाँच मिनट में। ये भी कोर्स का एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, फिर self learning का भी एक्सपीरियंस बताऊंगा। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, सारा कन्फ्यूज़न दूर हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो इस तरह से हेड एंड शोल्डर देखने को मिल रहा है। अब जो मैंने सीखा था हेड एंड शोल्डर पे आके इस तरह से यहाँ पे बाई साइड जाना है, तो जैसे ही बाई साइड का ट्रेड लेते थे, कुछ थोड़ा बहुत एक सौ, दो सौ, तीन सौ रुपये तक प्रॉफिट दिखता था, उसके आगे तो आज तक प्रॉफिट नहीं देखा। तो उतना प्रॉफिट दिखने के बाद एक ही कैंडल इतना बड़ा बन जाता था तो सारा प्रॉफिट लॉस में हो जाता था, और फिर जो नीचे स्पीड से मार्केट जाता था उसका कोई जवाब ही नहीं था। फिर लगा कि यार ट्रेड तो ले रहे हैं, सारा कुछ ठीक है, ट्रेड प्रॉफिट में भी जा रहा है, और जब उनसे पूछते थे कि, कि नहीं ट्रेड मैंने लिया इतना प्रॉफिट था, तो बोला कि प्रॉफिट को बुक करना चाहिए था, कोई रिस्क रिवॉर्ड नहीं, कुछ नहीं, जितना मिल रहा है उतना बुक कर लो, क्योंकि बुक करना सीखो, सिंपल वो इस तरह से वो बोलते थे। लेकिन फिर लगा कि मुझे इसमें थोड़ा सा गड़बड़ लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे मैं इतना एनालिसिस कर रहा हूँ, ये इसका हेड बनने का इंतज़ार कर रहा हूँ, ये फिर बना, इसका इंतज़ार कर रहा हूँ, ब्रेकआउट का इंतज़ार कर रहा हूँ, फिर यहाँ पर रीटेस्ट का इंतज़ार कर रहा हूँ, फिर मैं इधर यहाँ पे बाई साइड के लिए ट्रेड पंच कर रहा हूँ, तो एक दो सौ रुपये प्रॉफिट दिख रहा है, एंड फिर सडनली एक कैंडल में ही सारा ख़त्म। और फिर जो स्पीड से नीचे आता है उसका तो कोई जवाब ही नहीं, जैसे कि यहाँ पे भी हो रहा है, आप जो खुद भी आप यहाँ पे देख सकते हो ये चीज़ें, यहाँ पे हेड एंड शोल्डर बना, ठीक है, ब्रेकआउट दिया, ये देखिए स्पीड आने का आप देख देख रहे हो ना, आज पूरा दिन मार्केट नीचे ही रहा, ऊपर क्यों नहीं गया जबकि हेड एंड शोल्डर बना था। तो इस तरह का पैटर्न्स कभी भी काम नहीं आते। फिर मुझे लगा कि नहीं यार, पैटर्न तो वो बता दिए, स्ट्रैटेजी बता दिए, सेटअप बता दिए, ट्रेड तो ले रहा हूँ, एक दो सौ रुपये प्रॉफिट हो रहा है, तो यहाँ से एक दो सौ रुपये प्रॉफिट अगर हो भी गया तो उसमें आप प्रॉफिटेबल ट्रेड ट्रेडर नहीं बन पाओगे। क्यों नहीं बन पाओगे पता है, जब लॉस होता है तो लॉस तो बड़ा होता है, प्रॉफिट तो छोटा हो रहा है। अगर दो सौ ढाई सौ रुपये प्रॉफिट भी हो गया, उसमें से ब्रोकरेज काट के कितना आया दो सौ रुपये, और लॉस होता था कितना होता था तीन सौ रुपये भी लॉस हुआ तो ब्रोकरेज लगा के हो गया साढ़े तीन सौ रुपये, मतलब डेढ़ सौ दो सौ रुपये का हमेशा डिफरेंट, मतलब ज़्यादा लॉस ज़्यादा होता था, प्रॉफिट कम होता था। तो फिर मुझे लगा कि नहीं, इस तरह से तो trading नहीं होगा, तो मैंने उसको बंद कर दिया। फिर फिर मैंने रिसर्च करना शुरू कर दिया। रिसर्च क्या किया कि यार जो लोग बता रहे हैं सेटअप्स, जो सेटअप्स बताएं कि नहीं इस तरह से यहाँ पे बनेगा, ठीक है, यहाँ पे ये हो रहा है, तो जब वो बता रहे हैं कि यहाँ पे एंट्री लो, तो उसके बजाय नीचे जाने के बजाय ऊपर ज़्यादा तेज़ी से जा रहा है, मतलब वो बोल रहे हैं कि ऊपर साइड के लिए ट्रेड लो, ऊपर जा कैसे रहा है, धीरे धीरे जा रहा है, धीरे धीरे जा रहा है, और नीचे आ कैसे रहा है, ऐसे आ रहा है। तो ये जो फास्ट मूव है वो कैसे आता है वो हमको जानना था, क्योंकि मैं इस पर सर्च कर रहा था कि ये कैसे आता है, एक्चुअली ये कैसे आता है, जब यहाँ पे ऊपर धीरे धीरे जा रहा है तो फिर इतनी फास्ट से नीचे कैसे आ जा आ जा रहा है। तो इसके ऊपर बहुत सारे यूट्यूब पे सर्च किया, सर्च कर ही नहीं पा रहा था, अलग-अलग नाम दे रहा था, तो उतना अच्छा कुछ खास वीडियो मिल नहीं रहा था। तो धीरे धीरे एक दो महीना बीत गया, तो फिर जाके कुछ ऐसे यूट्यूबर मिले, कुछ ऐसे वीडियोस मिला जिसमें एक्चुअल में मेरे जो क्वेश्चंस था, मैं जो ढूंढ रहा था वो चीज़ मुझे देखने को मिला।
कि इस तरह से हेड एंड शोल्डर पैटर्न बनता है, फिर जो लोग ऊपर लेते हैं फिर इस तरह से नीचे जाता है। तो मुझे लगा कि यार ये तो ये बिल्कुल सही बंदा है, क्योंकि मैं जिस जिस चीज़ के लिए मैं खोज रहा था, जो चीज़ मैं खोज रहा था, सेम ये वही चीज़ मुझे बता रहा है। तो फिर मैंने उसकी और भी वीडियो देखना शुरू किया, फिर जो चीज़ वो बता रहा था मैं चार्ट पे चेक करना शुरू कर दिया और सिंपल जैसे ही मुझे पता चला नहीं, फिर इस तरह से काम ही नहीं करता। फिर उसकी कोर्स की जो भी चीज़ें था, जो भी सेटअप था, वो मैंने सब कुछ बंद कर दिया और उसका सब कुछ डिलीट वगैरह कर दिया, ठीक है, क्योंकि वो कोई भी फिर काम का नहीं था। फिर लगा कि वो सारा पैसा वेस्ट हो गया, यहाँ से कुछ भी रिटर्न्स आने वाला नहीं है। उसके बाद मैंने फिर से self learning चालू कर दिया। फिर मुझे लगा कि नहीं नहीं, आप कोई भी कोर्स वगैरह नहीं लूँगा। और भी मैंने बहुत कोर्सेज देखा कि मुझसे सीख लो, ये हो जाएगा, ये मैं रिजेक्शन है, वो है, इंडिकेटर वाला भी मैंने देखा, बट मुझे लगा कि नहीं, अब मैं यहाँ पे जो कोई भी कोर्स वगैरह नहीं लूँगा, सारा self learning के थ्रू ही मैं खुद से ही सीखूँगा। तो धीरे धीरे मैंने सीखते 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 फिर मुझे पता चला कि हाँ, इस तरह से मार्केट काम करता है, कैसे काम करता है, ये सब लेबल्स कैसे काम आता है, कहाँ से ड्रॉ करना है, कैसे ड्रॉ करना है, ये सब मैंने खुद से सीखना चालू किया। तब जाके जो है थोड़ा बहुत रिजल्ट देखने को मिला। पहले तो सही मैंने एनालिसिस किया कि हाँ, यहाँ पे इस तरह से होगा, अब इस तरह से होगा, बिना ट्रेड लिए हुए। ये सब कुछ मैंने बिना ट्रेड लिए हुए इस तरह से मैंने किया जब मैं self learning कर रहा था। कोर्सेस में तो भी कोर्स लेके भी मैं लॉस में ही था, उसमें कोई भी ख़ास प्रॉफिट मुझे हो नहीं रहा था, जो कि आप स्क्रीन पे भी मैं अगर लगा दूंगा, अगर वो चीज़ें होगा तो दो तीन हज़ार रुपये लॉस हुआ था कोर्स लेने के बाद भी। फिर मुझे लगा कि नहीं नहीं, कोर्स लेने से कोई भी बेनिफिट नहीं है, कोई भी आपको कोर्स वाला नहीं सिखा सकता जब आप खुद से self learning नहीं करेंगे, खुद से आपको चार्ट समझ में नहीं आएगा, तब तक आपको समझ में नहीं आएगा। तो अभी मैं इस बीच में फिर से मैं भटक गया। फिर से मैंने क्या किया, अलग-अलग चार्ट पैटर्न लगा रहा था, अलग-अलग कैंडल स्टिक देख रहा था, फिर से ऑप्शन चैन देख रहा था, पीसीआर देख रहा था, तो ये सब मैं फिर से भटक गया। तो फिर मुझे लगा कि यार फिर मैं मतलब दूसरी जगह आ गया। तो फिर से मैंने क्या किया, इन सबको भी बंद कर दिया कि केवल मैं चार्ट देखूंगा। अब चार्ट तो पहली बार में समझ किसको आता है, मान लीजिए नया नया आप ओपन करोगे तो चार्ट आपको समझ में आएगा नहीं आएगा ना बिल्कुल भी। तो इसी तरह समझ में नहीं आ रहा था, लेकिन फिर भी मैं लगा के बैठा हुआ रहता था कि क्या क्या होता है देखते हैं, कहाँ कितना फास्ट चार्ट मूव करता है वो देखते हैं। तो ये देखते देखते समझ में आ रहा है नहीं इस तरह से होता है, ये होता है, ये होता है। फिर मैंने इस तरह से जो लेबल्स है वो मैंने निकालना सीखा, फिर लेबल्स को चेक करना सीखा कि हाँ लेबल्स कैसे काम करता है, मार्केट कैसे रिस्पेक्ट करता है। फिर मैंने बायर सेलर साइकोलॉजी, फिर प्रीवियस चार्ट क्या होता है, प्रीवियस डे का चार्ट में कैसे मूव किया हुआ है, क्या हुआ, वो सब फिर धीरे धीरे एनालिसिस करना सीख गया हूँ। और मुझे एक ही अभी तक ऐसे यूट्यूबर्स मिले हैं जो मुझे मेरे जो माइंड है उससे थोड़ा सा कनेक्ट होता हुआ दिखा। फिर मैंने उन्हीं को फॉलो करना शुरू किया और धीरे धीरे फिर मेरी लर्निंग्स और भी अच्छी होती गई। तो इस पॉइंट या फिर इस वीडियो से आपको मेनली क्या सीखने को मिलेगा, कोई भी कोर्सेस आपको प्रॉफिटेबल ट्रेडर नहीं बना सकता। सबसे पहले जो लोग भी कोर्स बेचते हैं उससे कोई भी मुझे दुश्मनी नहीं है, बिल्कुल आप कोर्स बेच सकते हैं क्योंकि बेचने का हक सबका है। बस आपको ये ध्यान रखना है कि जो आप कोर्स ले रहे हो, मैंने भी कोर्स लिया था, सीखने के लिए लिया था, बट उसमें कुछ मुझे मिला नहीं। जो लोग बताते थे कि इस तरह से होगा उसके अपोजिट ज़्यादा अच्छा हो रहा था, तो मुझे उसके अपोजिट ऑटोमेटिकली मैं घूम गया कि जो ज़्यादा अच्छा जिधर हो रहा है मैं उसको लेना है, ना कि जो स्ट्रगल धीरे धीरे जा रहा है उसको लेना है। सिंपल। तो मैंने इस तरह से घूम गया, फिर मैंने सर्च करना शुरू कर दिया, रिसर्च करना शुरू कर दिया, मुझे फिर से कुछ लोग मिल गए, फिर मैं लर्निंग लेना शुरू कर दिया। तो सिंपल self learning जितना आपका रहेगा, खुद से लर्निंग जितना अच्छा रहेगा तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। तो सिंपल अगर आप कोर्स लेने के बारे में सोच रहे हो तो कोर्स लेने का कोई भी खास बेनिफिट आपको नहीं होगा। या तो आप चाहें तो self learning कर लो, या फिर अगर आप कोर्स ले भी रहे हो तो सही बंदे से लो जो आपको डायरेक्शंस प्रेडिक्ट करके बताए कि हाँ ये ये हो रहा है, ऐसे ऐसे होगा, डायरेक्शंस ये बोल रहा है, ठीक है, ऐसे हुआ है। जिसको एक्सपीरियंस हो एक्चुअल में पाँच छः साल का, उससे कोर्स लो। एक दो साल एक्सपीरियंस से कुछ भी नहीं होता है, ठीक है, एक साल में मार्केट में कुछ भी नहीं होता है, रियलिटी बता रहा हूँ। कोई बोल रहा है कि मैं दो साल से trading में हूँ तो उसको कुछ खास जानकारी नहीं है, ठीक है, भले वो प्रॉफिटेबल ट्रेडर हो अलग बात है, ठीक है, लेकिन जो जानकारी होता है कम से कम चार पाँच साल जो trading को दे चुका है उनसे आप कोर्स वगैरह परचेस करो तो समझ में आता है कि हाँ ये बंदा ठीक है। उसके पीएनएल वगैरह चेक करके भी आप, पीएनएल तो खैर एडिट वगैरह हो जाता है तो पीएनएल की क्या ही बात करें, मतलब जिसके पास अच्छा खासा एक्सपीरियंस है उससे अगर आप कोई भी कोर्स लेते हो तो कहीं ना कहीं ठीक है। अदरवाइज़ मैं तो आपको बोलूँगा कोर्स लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर आप कोर्स लोगे तो भी आपको मैक्सिमम जो है, मैक्सिमम बोल रहा हूँ, मिनिमम एक साल देने ही पड़ेंगे, क्योंकि कोर्स लेने के बावजूद भी आपको स्ट्रगल करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है, आप ये मत सोचिएगा कभी भी कि इस तरह का कैंडल बनेगा तो ही एंट्री करेंगे, इस तरह का कैंडल बन जाएगा तो ही अच्छे से ट्रेड मिलेगा, तो ऐसे कुछ भी मार्केट में नहीं होता है, ठीक है। ओवरऑल आपको पता चलना चाहिए कि क्या साइकोलॉजी है, क्या कुछ है, तभी जाके कुछ हो पाएगा। और मैं तो बोलूँगा कि आप चाहे कोर्स करो चाहे self learning करो, मिनिमम आपको दो से तीन साल देने ही पड़ेंगे, तभी आपको जो आपके जेब में या फिर आपको trading का ये जो चार्ट है वो समझ में आएगा। अदरवाइज आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा, चाहे आप कोर्स कर लो चाहे आप खुद से सीख लो। क्योंकि लोगों के मिस्टेक्स क्या होता है जनरली कि वो ज़्यादा दिन बिताते नहीं हैं, दो तीन चार महीना हुआ तुरंत कोर्स कोर्स के पीछे भागेंगे, तीन चार महीना हुआ कोर्स खरीदने के पीछे भागेंगे। जबकि trading दो से तीन साल जब तक आप नहीं देंगे, दो से तीन साल आप चार्ट देखो, आपको खुद ब खुद समझ में आ जाएगा। कुछ नहीं करो आप मेरी तरह सिंपल आप चार्ट देखो। मुझे भी समझ में नहीं आ रहा था शुरू में कि क्या कुछ होता है चार्ट पे। सिंपल आप लगा के बैठ जाओ, सिर्फ नीचे जा रहा है जाने दो, देखते हैं कितना नीचे आ जाएगा। मैं दिन भर पहले यही करता था, क्योंकि जो सीखने की जो तरीका होता है या फिर आप बोल सकते हो जो सीखने का जो पेशेंस होता है वो इसी तरह से काम करता है, ठीक है। इसी तरह से आप सीख पाओगे। आप सोचोगे तीन महीना में उसका कोर्स ले लेते हैं, सिखा देगा, पैसे कमा लेंगे, तो वो कभी भी प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। ये मेरा एक्सपीरियंस है और आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।